नमस्कार, मैं doctor Sanjay Garg, consultant urologist and andrologist, Manipal hospital Ghaziabad. आज हम बात करेंगे एक ऐसी बीमारी की जो सुनने में बड़ी गंभीर लगती है, लेकिन अगर जिसका टाइम पे पता पड़ जाए और हम उससे समय पे इलाज करा लें तो इससे हम निजात पा सकते हैं। तो वो क्या है वो बीमारी? Prostate cancer. जैसे कि आप सभी जानते हैं, cancer शब्द अपने आप में एक ऐसा भयावह शब्द है कि अगर किसी को ये बीमारी होती है या कोई इससे ग्रसित होता है तो आधा तो वो आदमी उसी से परेशान हो जाता है कि मेरे को cancer है। लेकिन ऐसा नहीं है। समय पे इसका ज्ञात होना, समय पे इसका इलाज होना हमें cancer से मुक्ति दे सकता है। तो बात कर रहे हैं हम आज prostate cancer की। Prostate ऐसा एक अंग है जो ऐसा एक हमारे शरीर में पार्ट होता है जो सिर्फ आदमियों में पाया जाता है। ये एक एक्सेसरी सेक्सुअल gland है और इसकी लोकेशन हमारे पेशाब की थैली की गर्दन पर होती है। करता क्या है ये prostate? जैसे मैंने बताया ये एक्सेसरी सेक्सुअल gland है, तो ये समय पर इसके अंदर के जो सिक्रीशंस होते हैं वो हमारे वीर्य का एक पार्ट बनते हैं जो हमारे संभोग के बाद में सेक्स के दौरान इसका इस्तेमाल होता है, या आगे जो वीर्य में शुक्राणु की ऊर्जा ऊर्जा देते हैं उसको। लेकिन समय के साथ में इसके अंदर कुछ ऐसे बदलाव हो सकते हैं और वो बदलाव cancer का रूप ले सकते हैं। जब prostate बढ़ता है, ज़्यादातर इसकी ग्रोथ नॉर्मली बिनाइन होती है। बिनाइन मतलब नॉन कैंसरस, वो 40-45 साल के बाद होती है। तो इसके जो भी symptoms आते हैं prostate बढ़ने के, चाहे वो कैंसरस हो या नॉन कैंसरस हो, ज़्यादातर इसके दबाव के कारण से होते हैं जो 45-50 के बाद में देखने को मिलता है। Symptoms दोनों के सेम रहेंगे, या वो बिनाइन बढ़ रहा है या कैंसरस बढ़ रहा है। Symptoms में दो तरह के symptoms होते हैं इसके, एक तो डायरेक्ट इसके रुकावट के कारण से और कुछ इसके सेकेंडरी इरिटेटिव बिहेवियर के कारण से। और रुकावट के कारण से symptoms मतलब कि पेशाब पेशाब की धार कमज़ोर पड़ जाना, वो दूर ना जाके नज़दीक गिरना। और इरिटेटिव symptoms किस तरह से होते हैं कि पेशाब की सेंसेशन बार बार लगना, जिस समय पेशाब लगे तुरंत भागने की हाजत होना, या रात में कई बार उठना। तो चाहे prostate non cancerous वे में बढ़े या कैंसरस वे में बढ़े, symptoms इसके सेम ही रहेंगे। इसलिए हमेशा जब भी इस तरह की कोई संभावना या इस तरह की पेशाब की दिक्कत हो तो एक Urologist से संपर्क करना चाहिए, जिससे कि वो जांच हो सके कि ये नॉर्मल ग्रोथ है या कैंसरस ग्रोथ है। अब वो कैसे पकड़ा जाए कि ये कैंसरस ग्रोथ है? इसके लिए डॉक्टर यानी कि Urologist पेशेंट की हिस्ट्री लेते हैं और उसका क्लिनिकल एग्जामिनेशन करते हैं। अब हिस्ट्री में क्या चीज़ ज़रूरी है? कोई भी cancer होता है तो जब वो शरीर में बनता है तो कुछ ऐसे चीज़ें होती हैं जो जिसके कहते हैं प्री डिस्पोजिंग फैक्टर्स। अगर family history, क्योंकि हर एक cancer का कुछ ना कुछ जेनेटिक रोल होता है, अगर family history पॉजिटिव है, आदमी के पूर्वजों में या उसके पेरेंट्स में किसी को भी ऐसे कुछ prostate का कभी कभी cancer रहा है तो उसकी संभावना कुछ उसमें बढ़ जाती है। उसके खान पान से भी फ़र्क पड़ता है, वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन डाइट से फ़र्क पड़ता है, एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं। तो ऐसी मल्टीपल चीज़ें हैं जो हम हिस्ट्री में जान सकते हैं कि इसकी सम, कि इसको prostate cancer हो सकता है या नहीं हो सकता। अब बात आती है चेकअप की। सबसे पहले होता है digital rectal examination. Digital rectal examination यानी कि prostate के लिए चेकअप करना, और ये अपने आप में ही एक इंपॉर्टेंट टेस्ट है जिससे अगर वो prostate के अंदर कुछ ऐसी गांठें बनने लगी हैं तो हम अपने पर रेक्टल एग्जामिनेशन से इसको पता कर सकते हैं। लगभग 80% लोगों में prostate का प्रॉपर एग्जामिनेशन से इस जांच से पता कर सकते हैं कि इसमें cancer की संभावना है या नहीं है। कुछ और टेस्ट होते हैं और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है पीएसए। ये एक ब्लड टेस्ट है जिसको बोलते हैं सीरम पीएसए लेवल। ये पीएसए लेवल नॉर्मली 50 साल के बाद में हर एक आदमी को कराना चाहिए। जैसे एक रेगुलर हेल्थ चेकअप होता है, हम शुगर बीपी वगैरह के लिए टेस्ट कराते हैं, इसी तरह पीएसए लेवल्स भी 50 साल के उम्र के बाद में सालाना होना चाहिए। ये कॉमन तौर पे तो ये हमारा आ, चार से नीचे तक की इसकी रेंज होती है, बट अगर ये बढ़ रहा है तो कई और कारण भी होते हैं, क्योंकि ये prostate की किसी भी बीमारी में बढ़ेगा। साधारणतः अगर prostate का साइज बहुत बड़ा हो गया उसमें बढ़ सकता है, prostate के अंदर कोई इन्फेक्शन है, सूजन है, उसमें बढ़ सकता है। लेकिन अगर ये लिमिट कुछ ज़्यादा ही बढ़ रही है और साथ में हमारे डीआरई यानी कि डिजिटल एग्जामिनेशन पे हमें लग रहा है कि शुबा है, डाउट है कि cancer है और उसमें पीएसए बढ़ा हुआ आता है, तो ये दोनों चीज़ें मिला के लगभग तय कर देती हैं कि पेशेंट को prostate cancer है। अब आगे किस तरह से प्रोसीड करा जाए, आगे इसको करने के लिए हमें बहुत ज़रूरी होता है इसका हिस्टोलॉजिकल एविडेंस, यानी कि एक हमें बायोप्सी चाहिए जिससे हमें ये कंफर्म हो सके कि ये जो पीएसए बढ़ रहा है या ये जो prostate के अंदर कुछ ऐसी ग्रोथ आ रही है वो cancer ही है। उसके लिए अल्ट्रासाउंड की मदद से या कई बार हम जो नीडल को अपने डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन के थ्रू भी, उसके थ्रू भी उसमें से बायोप्सी ले सकते हैं। ऑब्वियसली अल्ट्रासाउंड की मदद से बेटर होता है, हम अच्छी तरह से देख पाते हैं हमें prostate के किस हिस्से से बायोप्सी लेनी है। तो इसमें मल्टीपल कोर बायोप्सीज होती हैं, उसकी एग्जामिनेशन हमारे पैथोलॉजिस्ट, हिस्टोपैथोलॉजिस्ट करते हैं, जिससे हमें ये जानकारी मिल जाती है कि prostate जो हम डाउट कर रहे थे वो वाकई में कैंसरस है या नॉन कैंसरस है। तो ये तो हुआ इसको डायग्नोसिस कैसे करना है। अब ये बात आती है कि अगर ये हो भी गया है तो ये किस स्टेज पे है। ज़्यादातर किसी को भी cancer होता है या कोई हम सुनते हैं कि फला फला को cancer है, तो ये आता है, सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि ये किस स्टेज पे है। इसका आगे का इलाज उसी पे संभव है कि वो कहाँ तक पहुंच गया है। तो जैसे कि कोई भी बीमारी होती है, सबसे पहले जब वो शुरुआत होती है तो वो हमेशा उसी ऑर्गन में या उसी जगह कन्फाइंड रहती है, अपने ही अंदर रहती है, तो उसको हम बोलते हैं ऑर्गन कन्फाइंड या स्टेज वन cancer.
फिर उसके बाद में ग्रेजुअली वो अपनी बाउंड्री छोड़ती है। cancer का मतलब ये होता है कि अनकंट्रोल्ड ग्रोथ, जिस चीज़ पे कंट्रोल नहीं है, तो जब वो बढ़ना चालू होता है तो अपनी बाउंड्री छोड़ती है। बाउंड्री छोड़ने पे आसपास के ऑर्गन में जाती है, तब ये बाहर निकलने लगती है और ग्रेजुअली इसकी स्टेज बढ़ने लगती है। बाहर आसपास के ऑर्गन को, जैसे कि prostate मैंने बताया bladder के पास में है तो ये bladder के पास जा सकती है। एक और दो ऑर्गन होते हैं सेमिनल वेसिकल, वहाँ जा सकती है। फिर उससे आगे बढ़ेगी तो ये कुछ लिम्फ नोड्स हैं, वहाँ पे पहुँचती है, आसपास की बोन्स में जा सकती है, फिर विभिन्न और ऑर्गन्स होते हैं शरीर के, उनमें जा सकते हैं। तो ये किस स्टेज पे है इसकी जानकारी के लिए हमें फिर फर्दर इन्वेस्टिगेशन यानी कि कुछ रेडियोलॉजिकल टेस्ट कराने पड़ते हैं। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है मल्टी पैरामेट्रिक एमआरआई। एमआरआई उस हिस्से का जहां prostate है, यानी कि एमआरआई पेल्विस का होता है, और ये multi parametric MRI special MRI है जो कि prostate के बारे में जानकारी हमें दे सकता है। ये तो बात हुई उसकी लोकल स्प्रेड की। अगर हमें लग रहा है, डाउट है कि ये कहीं बाहर भी है, वो डाउट किस तरह से आता है कि पेशेंट, जैसे मैंने बताया कि आपको वो ऑब्स्ट्रक्शन वाले सिम्टम तो हैं उसके, prostate के यूरिन सिम्टम्स तो हैं, लेकिन कभी-कभी और सिम्टम्स भी आते हैं, जैसे पेशाब में ब्लड आना, अगर वो हड्डियों में पहुंच गया है तो उसको हड्डियों में दर्द हो सकता है। तो इस तरह के सिम्टम्स अगर वो आने लगे, इसका मतलब है कि ये बाहर की तरफ यानी कि prostate को छोड़ के बाहर जा रहा है। अगर ये हड्डियों में जाएगा तो हड्डियाँ कमज़ोर पड़ती हैं और हड्डियों के सिम्टम्स यानी कि दर्द हो सकती है, कभी-कभी किसी को पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर भी हो सकता है। तो कैसे पता करें कि ये जो prostate cancer है अगर इतना बढ़ गया है, हमारी हड्डियों तक पहुंच गया है, उसके लिए कॉमनली बोन स्कैन भी कराते थे, लेकिन आज की डेट में उससे भी बेटर इन्वेस्टिगेशन आ गया है जिसका नाम है PET scan, P S M A PET scan C T। ये एक पेट स्कैन जो है ये शरीर के पूरे शरीर, हमारे पूरे शरीर का पेट स्कैन करा जाता है और कहीं भी prostate cancer के कुछ तत्व या कुछ ऐसी चीज पहुंची हैं तो ये पीएसएमए को अपटेक करती हैं और वो हमें पता पड़ सकता है कि इस एरिया में ये फैल चुका है। तो अब ये तो बात हुई सारी डायग्नोसिस की और उसकी स्टेजिंग की कि किसी पेशेंट को prostate cancer है या नहीं है और है तो वो कहाँ तक फैल चुका है। अब बात आती है इसके ट्रीटमेंट की। जैसे मैंने आपको बताया शुरू में भी कि अगर कोई भी cancer टाइम से पता पड़ जाए और वो ऑर्गन कन्फाइंड हो तो उसका बहुत अच्छा इलाज हो सकता है। यही चीज़ हमारे साथ में prostate cancer में भी होती है। Prostate cancer एक स्लो ग्रोइंग ट्यूमर है। नॉर्मली ये उतनी स्पीड से नहीं बढ़ता जैसे कि बाकी कभी देखा गया किसी और पार्ट के कैंसर्स बढ़ जाते हैं। तो अगर समय पे पता पड़ जाए तो इसको हम वाकई में बहुत अच्छी तरह कंट्रोल कर सकते हैं। और एक अच्छी बात यह है कि इस बीमारी के लिए हमारे पास में बहुत सारे इलाज के तरीके हैं, जैसे कि surgery, chemotherapy, hormonal therapy, radiotherapy और आजकल कुछ नई टेक्निक भी आ गई हैं। तो ये जो सारी विभिन्न टेक्निक्स होती हैं या जो तरीके होते हैं इलाज के, ये हमारे prostate cancer पे लागू होते हैं और इसको कंट्रोल कर सकते हैं।
शुरुआती तौर पे अगर ये ऑर्गन कन्फाइंड है, यानी कि prostate cancer अगर prostate में ही लिमिटेड है, तो इसके लिए हम सर्जिकल रिमूवल कर सकते हैं। सर्जिकल रिमूवल मतलब कि prostate cancer, prostate को एंटायरली निकालना, रेडिकल प्रोस्टेक्टमी करना। जब ये रेडिकल प्रोस्टेक्टमी करी जाती है तो prostate के साथ में आसपास के एडजॉइनिंग ऑर्गन्स या एडजॉइनिंग स्ट्रक्चर्स निकाले जाते हैं। वो एडजॉइनिंग स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं? लिम्फ नोड्स होती हैं, सेमिनल वेसिकल ग्लैंड होता है, और उस एरिया को पूरा ये समझते हुए कि यहाँ पे और फैला हुआ नहीं है, ये पूरा निकालने के बाद में लगभग पेशेंट cancer फ्री हो जाता है। रेडिकल प्रोस्टेक्टमी आज से कुछ सालों तक पहले हम ओपन ही करते थे, यानी कि चीरा लगा के करते थे, बट जैसे जैसे टेक्निक एडवांस हो रही है, हमारे पास में नई नई विधि आ रही है, हम इसको लेप्रोस्कोपी करने लगे। और आज की डेट में तो जब से रोबोट आए हैं तो हम रोबोट असिस्टेड रेडिकल प्रोस्टेक्टमी करते हैं। तो ये तो बात हुई अगर ऑर्गन कन्फाइंड cancer है उसके ट्रीटमेंट की। लेकिन अगर cancer बाहर की तरफ आ गया है, थोड़ा ऑर्गन से बाहर आ गया है, तो क्या करें? उस कंडीशन में हम रेडियोथेरेपी, और रेडियोथेरेपी भी टारगेटेड रेडियोथेरेपी होती हैं जो उस हिस्से को रेडिएशन से ख़त्म कर सकती हैं, तो टारगेटेड रेडियोथेरेपी आती हैं। फिर बात आती है और अगर आगे फैल गया है तो हमारे सामने हार्मोनल थेरेपी या chemotherapy. हार्मोनल थेरेपी का रोल prostate cancer में इसलिए है क्योंकि ये देखा गया है कि जो prostate cancer है ये टेस्टोस्टेरोन डिपेंडेंट है। टेस्टोस्टेरोन एक मेल हार्मोन है, मर्दाना हार्मोन है, इस सभी आदमियों के शरीर में टेस्टोस्टेरोन होता है। तो जब टेस्टोस्टेरोन को हम शरीर से ख़त्म कर दें, कुछ ऐसे या तो हम टेस्टिकल्स निकाल के ख़त्म कर दें या कुछ इंजेक्शन दे के जो डायरेक्टली इन पर असर करता है और टेस्टोस्टेरोन हमारे शरीर से ख़त्म हो जाए, तब ये देखा गया है कि जो ये ग्रोथ है, cancer की ग्रोथ है, ये सूखने लगता है। तो हार्मोनल यानी कि एंटी एंड्रोजन या एंड्रोजन एब्लेशन थेरेपी भी बहुत अच्छी तरह से कारगर है prostate cancer में। chemotherapy, chemotherapy का यूज़ तब होता है जब ये शरीर से शरीर में बाकी जगह फैल जाता है, जैसे और ऑर्गन्स में चला गया, हड्डियों में चला गया, तो उसमें chemotherapy का बहुत अच्छा रोल है। एक रेडियोथेरेपी का एक और बात बताना चाहूँगा, कई बार बोन्स में अगर ये पहुंच गया है और वो बोन में सिम्टम्स बहुत आ रहे हैं कि बोन पेन हो रहा है, तो कई बार टारगेटेड रेडियोथेरेपी उस बोन के लिए भी करी जाती है जो उसमें से उसको वहाँ सुखाया जाए या पेन फ्री किया जाए। कुछ और नई टेक्निक्स आ गई हैं, कुछ और नई ड्रग्स हैं, दवाइयाँ हैं, जो ये देखा गया है कि हार्मोन रेजिस्टेंट prostate cancer में बहुत अच्छे काम करती हैं। हार्मोन रेजिस्टेंट prostate cancer मतलब जब हमारे शुरू में हार्मोन ख़त्म करने के लिए जो हमने इंजेक्शंस दिए हैं या कुछ थेरेपी दी है, जब वो कारगर नहीं रहती, फिर भी हमारे पीएसए लेवल बढ़ रहे हैं या prostate cancer ग्रोथ बढ़ रही है, उस कंडीशन में भी हमारे पास में आज की डेट में कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं। कुछ कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि prostate cancer के ट्रीटमेंट में हमारे पास में डिफरेंट स्टेप पे डिफरेंट थेरेपीज़ हैं। इसलिए कभी भी किसी को भी अगर ऐसा डाउट है या Urologist के पकड़ में आता है कि इनको cancer है, तो उसका इलाज तुरंत कराना है और अर्ली स्टेज पे तो नियरली टोटल क्योर हो जाता है। हमें इस चीज़ में डिले नहीं करनी चाहिए। बस समझना ये है कि इसकी बीमारी के symptoms क्या हैं और जरा सा भी ऐसा डाउट हो तो तुरंत अपने क्लिनिशियन से मिलें।
नॉर्मली 90 परसेंट या मोर देन that तो ये बिनाइन cancer बिनाइन ग्रोथ ही होगी। बट अगर पीएसए बढ़ रहा है या डॉक्टर को क्लिनिकली लग रहा है कि prostate में कुछ ऐसा डेवलपमेंट हो रहे हैं तो तुरंत उसका आगे डायग्नोसिस करने कंफर्म करने के लिए कुछ टेस्ट कराने हैं और उसके बाद में अगर कोई बाय चांस ये हाँ आता है तो उसका इलाज संभव है। धन्यवाद।